हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो आज की वीडियो मेरी मतलब जो प्रेगनेंसी कंसीव नहीं करना चाहती हैं तो वो वीडियो उनके लिए है, ठीक है। जो दो बच्चों के बीच अंतर रखना चाहती हैं, दो बच्चा हो या तीन बच्चा हो, उनके बीच अंतर रखना चाहती हैं, या फिर जिनकी अभी डिलीवरी हुई है, या फिर जो माता बच्चे को दूध पिला रही हैं, ठीक है, या फिर जिनकी नई नई अभी शादी हुई है, ये वीडियो उनके लिए है जो भी प्रेगनेंसी कंसीव नहीं करना चाहती हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वो ये इंजेक्शन है जिसको अपन अंतरा इंजेक्शन के नाम से जानते हैं, ठीक है। ये अंतरा इंजेक्शन के नाम से ही फेमस है, ठीक है। वैसे इसका नाम मेड्रॉक्सी प्रोजेस्ट्रॉन है, पर आप इसको अंतरा इंजेक्शन के नाम से ही जाना जाता है। तो इसको ओपन करने से पहले अपन इसकी एक्सपायर डेट चेक कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद इसको अपन यूज़ करेंगे। कोई भी गोली हो, कोई भी मेडिसिन हो, कोई भी इंजेक्शन हो, कुछ भी हो, अपन हमेशा उसकी एक्सपायर डेट चेक करेंगे, उसके बाद ही इसको यूज करेंगे, ठीक है। तो ये कुछ ऐसा दिखता है अंतरा इंजेक्शन, ठीक है, आप देख लो, ठीक है। इसको अब ओपन करते हैं। तो इसमें एक पढ़ने के लिए है और इसके साथ ही हमें सिरिंज मिल जाती है जो इसी में लगाने के लिए रहती है, ठीक है। निडल है और ये सिरिंज है और ये वो इंजेक्शन है, ठीक है। ये कांच में है, इस, इसको ही इसमें ओपन करके इसे लोड करते हैं और उसके बाद ही लगाते हैं, ठीक है। इसके साथ हमें एक कॉटन मिल जाता है, ये सॉफ्ट अल्कोहल वाला सॉब है, कॉटन है, ठीक है। तो इसके अंदर इतनी चीज़ें थी। तो अपन शुरू करते हैं। तो देखिए, ये वही इंजेक्शन है जो आपको प्रेगनेंसी होने से बचाएगा। आपको इसको हर तीन महीने लगवाना है, हर तीन महीने, ठीक है, याद रखिएगा, हर तीन महीने में आपको इसको जाके लगवाना है। तीन महीने यानी तो नब्बे दिन, ठीक है, नब्बे दिन में जाके आपको इसको लगवाना है। तो ये बहुत अच्छी और सुरक्षित दवा है, ठीक है, इंजेक्शन है। इसको आप आसानी से यूज कर सकते हो और आपको कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगी। इसको आपको लगवाना कब है, ठीक है, तो आप याद रखो जब आपका पीरियड आता है, जब आपका पीरियड आता है, पीरियड का एक से लेके सात दिन तक काउंट करना है। जब आपका सातवां दिन हो जाए तब आप जाके इसको लगवा लेना। पीरियड आएगा तभी उसके बाद आपको लगेगा, ठीक है। और अब ये कहाँ पे लगेगा, तो ये आपके कमर में भी लग सकता है और आपके हाथ यानी कि बाह में भी लग सकता है, ठीक है। और कितने एम एल लगेगा, तो ये वन एम एल लगता है।
और लेकिन देखिए, जब भी आपको अगर मतलब ये अंतरा इंजेक्शन लगवाना है तो उससे पहले आपको डॉक्टर से बात करनी होगी कि हमें अभी बच्चा नहीं चाहिए या फिर अभी हम प्रेगनेंसी कंसीव नहीं करना चाहते हैं तो हमें अंतरा इंजेक्शन लगवाना है। तो उसके बाद डॉक्टर आपको मतलब मतलब आपका बीपी लेंगे, वेट करेंगे या फिर कुछ प्रॉब्लम ना हो जाए इससे आपको, तो वो आपको बताएंगे जो भी कुछ है ना प्रॉब्लम। तो जब भी कोई आपको इंजेक्शन हो, मेडिसिन हो, टैबलेट हो, कुछ भी खाने से पहले, लेने से पहले हमेशा डॉक्टर से आपको मिलना है, उनसे पूछना है, उसके बाद ही उनका यूज़ करना है, ठीक है। तो अभी किसको किसको लगेगा? जो बच्चों के बीच में अंतर करना चाहती हैं, धात्री महिला और जिनकी डिलीवरी हुई है, तो डिलीवरी के छः हफ्ते बाद ही ये लगेगा, ठीक है। डिलीवरी के छः हफ्ते बाद ही ये लगेगा। अब अंतरा इंजेक्शन के कुछ फ़ायदे हैं, जैसे कि मान लीजिए किसी को बहुत ज़्यादा हैवी ब्लीडिंग होता है तो जब उसको ये इंजेक्शन लग जाएगा तो उसको ब्लीडिंग बहुत कम आता है, ठीक है। ये तो उसका फ़ायदा हो गया, लेकिन इसका कुछ साइड इफ़ेक्ट भी है, जैसे कि आपके पीरियड चेंज हो जाएंगे, ठीक है। मतलब कभी दस दिन लेट हो गया, कभी बीस दिन लेट हो गया, या फिर आपका पीरियड ही नहीं आया, ठीक है। आपके हार्मोन्स चेंज हो जाते हैं, आपका शायद सिर दर्द करे, या आपका पीरियड ज़्यादा आने लगे या फिर पीरियड कम आने लगे, पीरियड ही ना आए, तो इसमें ये प्रॉब्लम है, ठीक है। पीरियड का इसमें इशू है। और देखिए, जहाँ पे आपको इंजेक्शन लगेगा, मान लीजिए अगर आपके हाथ में लगा है तो आपको ना वहाँ पे सिकाई करनी है और ना ही आपको वहाँ पे मालिश करनी है, ठीक है। कुछ नहीं करना है आपको, ठीक है। अगर आपके कमर में लगी है तो भी वहाँ पे भी ना सिकाई करना है ना मालिश करना है, वो ऑटोमेटिक ही ठीक हो जाता है और कुछ होता भी नहीं है, एकदम नॉर्मल रहता है। तो अपन को ज़बरदस्ती कुछ नहीं करना है, जैसा है उसको वैसे ही छोड़ देना है। अब इसको आप कब तक लगवा सकते हो? तो जब तक आप प्रेगनेंसी नहीं चाहते हो, जब तक आप दूसरा बच्चा नहीं चाहते हो, अब जब तक आप प्रेग्नेंट नहीं होना चाहते तब तक आप इसको हर तीन महीने में जाके लगवा लीजिए। तो ये अब इंजेक्शन आपको कहाँ मिलेगा? तो ये इंजेक्शन आपको आसानी से हॉस्पिटल मिल जाएगा, चाहे वो पीएचसी हो, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट हो, चाहे सीएचसी हो, चाहे सिविल हो, कोई भी हॉस्पिटल हो, आपको आसानी से मिल जाएगा, ठीक है। तो ये वो अंतरा इंजेक्शन है और इसका डोज वन एम एल रहता है, वन एम एल लगता है, जो तीन महीने तक असरदार रहता है। जब आप हॉस्पिटल जाओगे तो आपको वहाँ से मतलब आपका पूरा नाम वाम सब कुछ लिख लिया जाएगा। उसके बाद आपको एक कार्ड देंगे, तो जब भी आप जाया मतलब जब तीन महीने बाद जाओगे तो वो कार्ड आपको लेकर जाना है, ठीक है। क्योंकि उस कार्ड में आपके अगले तीन महीने की डेट लिखी होती है कि आपको अब तीन महीने बाद कब आना है। तो हमेशा उस कार्ड को अपने साथ लेकर जाइएगा।
और उसमें ड्यू डेट लिखना होता है, उनको भी लिखना होता है, आपको भी बताना होता है, तो कार्ड को अवश्य लेकर जाइएगा, ठीक है। Okay, thank you.